नमस्कार दोस्तों, आज आपके सामने एक और नया वीडियो लेकर उपस्थित हूं। आज का टॉपिक है विटामिन B3, यानी कि विटामिन B3 के बारे में आज हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले इसको हम शुरू करते हैं इसके इंट्रोडक्शन से। तो विटामिन B3 को niacin कहते हैं, इस बात को सबसे पहले जान लीजिए। और विटामिन B3 आठ बी विटामिन में से एक है, मतलब कि विटामिन बी के अंतर्गत आठ अलग किस्म के विटामिन मिलते हैं, उसमें से niacin भी एक है। विटामिन B3 यानी कि niacin खाना को ऊर्जा में बदलने का काम करता है। दोस्तों एक बात आप सबको बता दूं कि अगर हमारे शरीर में ऊर्जा की कमी है तो हम कोई भी काम नहीं कर सकते हैं, जैसे कि उठना, काम करना, घूमना, टहलना, ये सारे के सारे काम हमारे ऊर्जा से होते हैं। हमारे शरीर में अगर ऊर्जा नहीं है तो ऐसी कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। तो खाना जो हम खाते हैं उस खाना से हमारे शरीर में ऊर्जा का निर्माण होता है, इसलिए खाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर niacin की हमारे शरीर में कमी है तो एनर्जी की कमी स्वतः हो सकती है। विटामिन B3 यानी कि niacin हमारे त्वचा, बाल और नर्वस सिस्टम को हेल्दी रखने का काम करते हैं। Vitamin B3 nicotinamide, nicotinic acid, vitamin PP इत्यादि नामों से जाना जाता है। विटामिन B3 यानी कि niacin एक वाटर सोलुबल विटामिन है, इसीलिए जब भी हमारे शरीर में विटामिन B3 यानी कि niacin की अधिकता हो जाती है तो पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाता है। हमारा शरीर विटामिन B3 को स्टोर नहीं करता है। अब आइए देखते हैं डिफिशियंसी सिम्टम्स ऑफ niacin, यानी कि अगर हमारे शरीर में niacin की कमी हो जाए तो क्या लक्षण देखने को मिल सकता है। तो नंबर वन पर है रफ अपीयरेंस ऑफ स्किन, यानी कि त्वचा रूखा दिखने लगेगा। दूसरा है ब्राइट रेड टोंग, यानी कि जो हमारी जीभा है वो लाल दिखने लगेगी। और तीसरा है फटीग और एपैथी, इसका मतलब शरीर में थकान बना रहेगा। चौथा नंबर है वोमिटिंग, यानी कि उल्टी होने की समस्या। पांचवा है कॉन्स्टिपेशन, यानी कि कब्जियत की समस्या हमारे शरीर में हो जाएगी। कब्जियत का मतलब दोस्तों सही से पेट का साफ ना होना और प्लस हमें मलमूत्र त्यागने में समस्या हो सकती है। तो छठा नंबर है डायरिया, यानी कि दस्त की समस्या, हमें बार बार टॉयलेट आने जाने की समस्या हो सकती है। तो सातवां नंबर है डिप्रेशन, यानी कि मन में खिन्नता बनी रहेगी, जिसके वजह से हमें कोई भी काम करने का मन नहीं करेगा। आठवां नंबर है सर्कुलेटरी प्रॉब्लम्स, यानी कि रक्त संचार प्रणाली में समस्या हो सकती है, सही से खून का बहाव नहीं हो सकता है, कभी खून के बहाव में समस्या आ सकती है। और नौवां नंबर है हेडेक, यानी कि सिर दर्द। अगर आपको niacin की कमी है तो हेडेक हो सकती है, यानी कि सिर दर्द हो सकती है। तो दसवां नंबर जो प्रॉब्लम है वो है मेमोरी लॉस, यानी कि भूलने की समस्या हो सकती है। और अगर ज़्यादा niacin की कमी है तो पेलेग्रा हो सकता है, पेलेग्रा एक घातक अवस्था है। अब आइए देखते हैं किन किन वजहों से हमारे शरीर में विटामिन B3 की कमी हो सकती है। तो नंबर वन है डाइट लो इन ट्राइप्टोफैन, यानी कि ऐसा खाना जिसमें ट्राइप्टोफैन की कमी हो, जिसके वजह से हमारे शरीर में विटामिन B3 की कमी हो सकती है। दूसरा नंबर है एक्सेस यूज ऑफ अल्कोहल, यानी कि शराब ज़्यादा पीना। शराब ज़्यादा पीने के वजह से भी हमारे शरीर में विटामिन B3 की कमी हो सकती है। तीसरा नंबर है low intake of vitamin B two, B six और आयरन, यानी कि विटामिन बी टू, बी सिक्स और आयरन को कम इंटेक करना जो कि ट्राइप्टोफैन की मात्रा घटा देते हैं। गाइस, ट्राइप्टोफैन ही वो अमीनो एसिड है जो niacin में बदलता है और ऐसी भोजन जिसमें ट्राइप्टोफैन भरपूर मात्रा में है उसका ही कमी करेंगे तो जाहिर सी बात है हमारे शरीर में niacin की कमी होगी। दोस्तों अब आइए देखते हैं side effects due to high dose of niacin, यानी कि niacin के हाई डोज लेने से हमारे शरीर में क्या दुष्प्रभाव देखी जाती है। दोस्तों खाना में मौजूद niacin से हमारे शरीर में अधिकता नहीं हो सकती है, क्योंकि खाना में जरूरत के हिसाब से niacin मौजूद रहता है, मगर सप्लीमेंट्स ले रहे हैं तो एक्सेस होने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। आइए हाई डोज के साइड इफेक्ट को देखते हैं। तो नंबर वन पर है इची स्किन, यानी कि हमारे शरीर में खुजली होने की समस्या हो सकती है। दूसरा है नौजिया, यानी कि जी मिचलना, आ, हमें जी मिचलने की समस्या हो सकती है। तीसरा है वोमिटिंग, यानी कि उल्टी की शिकायत। चौथा है कॉन्स्टिपेशन, कब्जियत बनी रहेगी पेट में। पांचवा है हेडेक, यानी कि सिर दर्द। छठा है रैश, यानी कि लाल चकत्ते हो सकते हैं शरीर में। सातवां है डिजीनेस, यानी कि चक्कर आने की समस्या हो सकती है हमारे शरीर में अगर हम हाई डोज के शिकार हो गए हों तो। और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि लीवर डैमेज होने की संभावना रहती है, लोअर ब्लड प्रेशर की समस्या इत्यादि हो सकते हैं अगर हम विटामिन B3 की हाई डोज को ले रहे हैं तो। अब आइए देखते हैं कितना विटामिन B3 जरूरी है हमें हर रोज। तो ये रहा आपके सामने, 19 वर्ष से ज़्यादा के पुरुषों को 16 मिलीग्राम हर दिन विटामिन B3 की जरूरत है। तो वहीं पर 19 प्लस से ज़्यादा की महिलाओं को 14 मिलीग्राम विटामिन B3 की आवश्यकता है हर रोज। वहीं गर्भवती महिलाओं को 18 मिलीग्राम हर रोज niacin लेने की जरूरत है। तो वहीं पर जो दूध पिला रही महिलाएं हैं उनको 17 मिलीग्राम हर दिन niacin की जरूरत है। अब आइए देखते हैं कौन कौन से फूड से niacin प्राप्त कर सकते हैं। तो एक नंबर पर है बीफ लीवर, दूसरा है ड्राई रोस्टेड पीनट्स, तीसरा है कुक्ड ब्राउन राइस, चौथा है एवोकैडोज, पांचवा है ग्रीन पीज, छठवां है स्वीट पोटैटोज, सातवां है मीट, आठ है फिश और नौवां है मशरूम्स। ये थी कुछ फूड सोर्स जहां से हम niacin को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी विटामिन B3 के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। देखने के लिए धन्यवाद। दोस्तों आशा है कि आप सबको जानकारी अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हेल्थ से रिलेटेड और भी बहुत सारी वीडियो आपके पास पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।